हेलो दोस्तों मैं आज आपको बताऊंगा की कैनन 700D के अंदर कैसे अपर्चर और सटर स्पीड को सेट करते हैं सबसे पहले हमने इसको आउन किया आउन करने के बाद यहां पे जो आप देख रहे हैं यह सटर स्पीड और यह इफ इस अपर्चर वैल्यू इस अपर्चर वैल्यू को चेंज करने के लिए जिस इस एवी इसको प्रेश करने के बाद आपको यहां से इसे धीरे धीरे ज्यादा और कम करना है जैसा कि आप देख रहे हैं 5 हो गया 5.6, 6.3, 7.1 इस तरह से हम अपर्चर की वैल्यू कम ज्यादा कर सकते हैं इसको प्रेस करना है और इसको रोटेट करना है और अब मैं बताऊंगा आपको सटर स्पीड सटर स्पीड को चेंज करने के लि इसका मतलब यह है कि 1 सेकेंड का 328 पार्ट 1 बाइटी यनकी 1 सेकेंड का 80 पार्ट जैसे 1 मिनिट में 60 सेकेंड होते हैं उसी टाइप से 1 बाइटी पार्ट समझ रहे होंगे तो इस तरह से हम सिर्फ इसको गुमाने से हमारा कम ज्यादा वैल्यू कर सकते हैं सटर स्पीड की आज के लिए इतना ही बागी अगली क्लास में